तो वेलकम टू माय चैनल. तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं infix, postfix and Prefix क्या होता है, तो अच्छे से समझेंगे, पूरा वीडियो लास्ट तक देखना। तो जल्दी से हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो infix हमारा क्या होता है हम लोग पहले वो समझ लेते हैं। तो infix हमारा होता है क्या, आपने हमेशा infix यूज़ किया है, आपको पता है infix क्या होता है। तो पहले हम लोग एक एग्जांपल देखते हैं कि ए प्लस बी, भाई ए infix होता है, ठीक है। तुम बोलोगे कैसे? infix बाइनरी में क्या होता है कि तो पहले होता है हमारा ऑपरेंट, उसके बाद होता है ऑपरेटर हमारा, उसके बाद फिर से ऑपरेंट, ओके। और देखो भाई हमारा इधर क्या है, एक ऑपरेंट, उसके बाद फिर से एक ऑपरेटर, उसके बाद ऑपरेंट, ठीक है। तो ये हो गया हमारा infix. infix का कुछ ऐसा होता है हमारा ऑपरेंट, ऑपरेटर, उसके बाद फिर से ऑपरेंट, ठीक है। तो आप कुछ ऐसे भी देख सकते हो कि फाइव प्लस टू, भाई ये भी एक infix होता है, ठीक है। मान लीजिए आपको दिया है कि बी प्लस फाइव, भाई ये भी infix होता है, ठीक है। तो आपको तो समझ में आ गया infix क्या होता है। तो अभी देख लेते हैं postfix क्या होता है। postfix क्या होता है? postfix का मतलब होता है कि पहले हमारा ऑपरेंट, फिर से ऑपरेंट, उसके बाद हमारा ऑपरेटर, ऑपरेटर, ओके। समझ में आया? मतलब अगर मैं इसको postfix में लिखूं तो कुछ ऐसा होता है, ए बी इसका प्लस। समझ में आया क्या होता है? अगर मैं इसको लिखूं तो ये क्या होता है, फाइव टू प्लस, मतलब क्या होता है हमारा सेवन। इसको मैं अगर करूं तो बी, उसके बाद फाइव, उसका प्लस। समझ में आया क्या होता है हमारा postfix? तो ये होता है हमारा postfix, ठीक है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं कि भाई Prefix क्या होता है। तो हमारा Prefix और कुछ नहीं, कुछ ऐसा होता है हमारा Prefix कि पहले हमारा होता है ऑपरेटर, उसके बाद आता है हमारा ऑपरेंट, उसके बाद फिर से हमारा ऑपरेंट, समझ में आया? तो कुछ ऐसा होता है हमारा Prefix. अगर मैं इसको एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल करूँ तो होता है हमारा प्लस, उसके बाद A B. Second example plus five two, third plus B five, कुछ ऐसा होता है। अभी मान लेते हैं कि हमको कुछ ऐसा दिया है कि five plus two into six, तो ये क्या होता है हमारा, क्या होगा इसका आंसर? तो आप दो आंसर हो सकता है, एक five plus two seven into six, और हमारा सेकेंड आंसर क्या हो जाता है, ओके। तो इस दोनों आंसर में कौन सा आंसर सही है? एक तो आंसर सही है और दूसरा गलत। हम लोग कैसे पता चलेगा कौन सा आंसर सही है कौन सा गलत? तो इसके लिए पहले हमको प्रेसिडेंस चार्ट को देखना पड़ेगा। तो ये चार्ट हम लोग पहले इधर मैं लिख लेता हूँ, ठीक है। तो पहला है कि हमारा जो ब्रैकेट है, opening bracket and closing bracket, उसका प्रेसिडेंस चार्ट में सबसे ऊपर है भाई, पहले नंबर पे, उसको हम लोग पहले प्रायोरिटी देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है पावर, मतलब कुछ ऐसा कि two to the power two, इसका मतलब four, two to the power three, इसका मतलब एट, कुछ ऐसा। ये है हमारा पावर। उसके बाद थर्ड में आता है हमारा multiplication and divide, okay. And हमारा फोर्थ में आता है प्लस माइनस। तो भाई मान लो कि आपको दिया है ऐसा, तो इसमें कौन सा ज़्यादा है, प्रेसिडेंस चार्ट में किसका प्रायोरिटी ज़्यादा है? तो थर्ड में हमारा मल्टीप्लिकेशन एंड फोर्थ में हमारा प्लस, तो ऑब्वियसली ये वाला ज़्यादा, तो हम लोग पहले क्या करेंगे, इसको करेंगे, मतलब सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, उसके बाद इसको प्लस करेंगे फाइव के साथ, ठीक है। ये होता है हमारा, तो ये हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो ये हमारा करेक्ट आंसर है। बट अगर कुछ ऐसा होता कि फाइव प्लस टू ऐसा, तो क्या होता? ऑब्वियसली इसका प्रायोरिटी हमारा ज़्यादा है क्योंकि हमारा फर्स्ट ब्रैकेट है जो इधर है हमारा, तो ये आंसर हो जाता हमारा ये, ठीक है। समझ में आया क्या होता है इधर? तो ये हम लोग क्या करेंगे कि राइट से लेफ्ट में जाएंगे और इधर हम लोग जाएंगे लेफ्ट से राइट, और इधर जाएंगे हम लोग लेफ्ट से राइट, ओके। तो ऐसा क्यों, हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे जल्दी से।
तो मान लीजिए आपको कुछ ऐसा दिया है to the power two two to the power two, तो इसका आंसर क्या होता है? पहले हम लोग करेंगे इधर, उसके बाद ये मतलब ये हमारा हो जाएगा फोर, उसके बाद two to the power two, तो इससे हमारा आंसर क्या होता है सिक्सटीन। बट ये तो नहीं होगा ऑब्वियसली, ये गलत है क्योंकि हम लोग इधर राइट से लेफ्ट जाएंगे, इधर हम लोग कर रहे थे लेफ्ट से राइट, लेकिन हम लोगों को बोला गया है कि राइट से लेफ्ट में जाना है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इधर two to the power four. अभी इसका जो आंसर होगा वो इधर होगा, ये कुछ टू फिफ्टी सिक्स ऐसा कुछ आंसर होगा शायद, ठीक है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं क्या होता है infix, prefix and postfix के अंदर। तो पहले हम लोग लिख लेते हैं इधर infix, तो infix में कुछ एक्सप्रेशन हमारा दिया है, उसके बाद postfix, उसके बाद हम लोग देखेंगे Prefix, ठीक है। अगर infix में हमको दिया है कि ए प्लस बी, तो हमारा postfix में होगा ए बी प्लस, infix में होगा ए बी, कुछ ऐसा प्लस ए बी, ठीक है। अगर मान लीजिए आपको कुछ ऐसा दिया है टू प्लस थ्री इंटू फोर, तो इसमें क्या हो जाएगा हमारा, तो हम लोग स्टेप वाइज करते हैं, ठीक है, आपको समझाने के लिए। तो पहले हमारा ये होगा क्योंकि इसका प्रायोरिटी ज़्यादा है, तो हम लोग पहले इसको करेंगे, हो जाएगा टू प्लस, अभी ये क्या होगा, तो अगर हम लोग ये थ्री इंटू फोर का पोस्ट फिक्स करें तो क्या हो जाएगा थ्री टू फोर, इसके बाद हमारा ऑपरेटर थ्री फोर, इसके बाद ऑपरेटर, ठीक है। तो ये हमारा क्या होता है, अगर हमको ये देखना होगा तो ये होगा हमारा टू प्लस ट्वेल्व। अभी इसका करना होगा हमारा पोस्ट फिक्स, तो टू ट्वेल्व प्लस, तो ये हो जाएगा हमारा फोर्टीन। समझ में आया कैसे हुआ? अगर हम लोग इसी को Prefix के अंदर करें तो क्या होगा, तो पहले तो हमारा ए वाला होगा ऑब्वियसली, तो टू प्लस Prefix कर रहे हैं हम लोग, तो ये हो जाएगा हमारा इंटू थ्री फोर, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा ट्वेल्व। अभी अगर हम लोग ये करें तो प्लस टू ट्वेल्व, तो इधर आंसर हो जाएगा हमारा फोर्टीन। समझ में आया कैसे हो रहा है? तो जल्दी से हम लोग एक बार infix to postfix कर लेते हैं, और आपका होमवर्क होगा कि आप इसको Prefix में ट्रांसफ़र करो, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा आप कमेंट सेक्शन में मुझको कमेंट करो, ठीक है। तो हम लोगों को एक्सप्रेशन कुछ ऐसा दिया है कि A by B minus C to D plus E. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, तो जल्दी से हम लोग देख लेते हैं इसका पोस्ट फिक्स क्या होता है। तो पहले इधर अंदर ए ब्रैकेट है, मतलब इसको हम लोग पहले करेंगे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा इसका, तो बी सी माइनस, ठीक है, ये हो गया। अभी इससे और इससे प्रायोरिटी किसका ज़्यादा है, हम लोग इधर ऑलरेडी देख चुके हैं कि, तो उधर हम लोग बोले थे कि आ, हमारा कुछ ऐसा होगा, इधर कुछ ऐसा था तो होगा right, sorry left to right, okay. तो लेफ्ट में हमारा क्या आ रहा है पहले, ऑब्वियसली ये वाला, तो इसको हम ए कर देते हैं इधर, इसके बाद इसका बाय, ठीक है, समझ में आया क्या हुआ इधर। अभी क्या करेंगे, ये वाला होगा, इसके साथ इस टोटल एक्सप्रेशन के साथ डी मल्टीप्लाई है, ठीक है, तो इसको हम लोग करेंगे, तो इधर डी होगा, इसका मल्टीप्लिकेशन होगा। समझ में आया क्या हुआ। तो पहले हम लोग देख लेते हैं क्या हुआ पहले इधर। तो पहले हमारा हुआ बी एंड सी का माइनस, उसके बाद हमारा हुआ ए के साथ डिवाइड इस टोटल एक्सप्रेशन का, उसके बाद डी के साथ मल्टीप्लाई। अभी हमारा क्या होगा, ई के साथ प्लस, तो हमारा आंसर क्या बना, तो हमारा आंसर बना A B C minus by D into E plus. तो ये हो गया हमारा पोस्ट फिक्स का आंसर, ठीक है। तो अभी आप ट्राई करो Prefix को, Prefix का आंसर क्या होता है कमेंट सेक्शन में ऑब्वियसली कमेंट करो, ठीक है। तो आप कमेंट करो जल्दी से जल्दी, और मैं चेक करके आपको ऑब्वियसली कमेंट का रिप्लाई करूँगा कि आप सही हो, और अगर आप गलत हुए तो फिर से वीडियो को देखो, पढ़ो, और आपको इजीली ये टॉपिक आ जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कवर करेंगे कैसे हम लोग infix to postfix using stack convert कर सकते हैं। जो हमारा बिग बिग एक्सप्रेशन होता है उसको हम कैसे यूजिंग stack कन्वर्ट कर सकते हैं, तो वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।